आम आदमी को जेल और खास आदमी को बेल, क्या यही न्याय है? जो प्यादे हैं वो जेल में है, तो मास्टरमाइंड को बेल मिल रही है।
अमृतपाल जिसके ऊपर एनएसए लगा हुआ है, खालिस्तान समर्थक जो इस वक्त जेल में है, उसने भी याचिका लगा दी है कि मुझे भी जमानत दे दो।
ये समस्या आने वाले टाइम में बहुत बड़ी, कहते नहीं एक वो चीचा लेदर करा देना एक फैसले का। तो Supreme Court ये भी कह सकता था, एक काम करो भाई, आपको जमानत चाहिए, आप अपना narco test polygraph brain mapping करा लो और उसकी रिपोर्ट हमें ले आओ।
रेप के केस में कोई अंदर जाता है, मर्डर के केस में अंदर जाता है तो उसको भी जमानत मिल जाती है। केजरीवाल पे इतना हो हल्ला क्यों हो रहा है?
हाँ, पैरोल मिलती है, ऐसी बीमारी है जिसका इलाज वहाँ नहीं हो पा रहा है उसको मिलती है, ऐसे नहीं मिलती है कि चुनाव प्रचार करने के लिए। केजरीवाल जी आप जो है आपके खिलाफ ये था 170 आपके मोबाइल तोड़ने का आरोप है, ये तोड़, केजरीवाल जी कैसे बोलेंगे नहीं मैं तो निर्दोष हूँ, बोल ही नहीं सकते। Supreme Court ने बोला आप जवाब नहीं देंगे। अगर इसको तत्काल नहीं रोका गया, आने वाले 20 से 25 साल के बाद बहुत भयानक स्थिति होगी। आज के नेता 25 साल के बाद किसी को बचाने नहीं आएँगे। भारत का विभाजन 25 साल के बाद फिर होगा, जैसे 1947 में हुआ था, 2047 में फिर होगा।
तो 400 पार कहना आसान है, करना मुश्किल है, ये मुमकिन कैसे हो?
देखिए 400 पार बहुत आसानी से हो सकता है। एक बार अगर पिछले 10 साल का काम लोगों को पता हो जाए ना, कांग्रेस कह रही है हम तुम्हारी बीमारी को बरकरार रखेंगे, उसको वोट देने के लिए सोच रहे हैं, और दूसरी तरफ मोदी जी कह रहे हैं हम तुम्हें दवाई दे देंगे, तुम्हारी बीमारी ठीक कर देंगे, उसको वोट नहीं दे रहे हैं। ये जो गजवा हिंद तब तक बंद नहीं होगा जब तक मदरसे बंद नहीं। गजवा हिंद रोकने के लिए फॉरेन फंडिंग बंद करना पड़ेगा। अल्टीमेटली जो फंडिंग आ रही है कुछ भी फ्री में नहीं हो रहा, सब पैसे का खेल है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NMF News, आपके साथ मैं हूँ Namrata चौधरी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल की सलाखों से बाहर तो आ चुके हैं, लेकिन ये राहत परमानेंट नहीं है, टेम्पररी है। यही बात अमित शाह कह रहे हैं और यही बात दिल्ली की जनता कह रही है। लेकिन एक सवाल यहाँ पर यह उठता है कि चुनावों में प्रचार के लिए जो अंतरिम जमानत मिली है, ये Supreme Court के फैसले पर सवाल उठाना ठीक नहीं, लेकिन क्या ये सही है या गलत है, इसको लेकर तरह-तरह की बातें हो रही हैं। मेरे साथ Supreme Court के अधिवक्ता Ashwini Upadhyay हैं। सर, स्वागत है आपका। और मैं आज सर से ही समझूँगी। Ashwini जी, मुझे ये बताइए कि कुछ लोग ऐसे हैं जो इस, इस बेल पर सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं कि ये आधार नहीं होना चाहिए था, ये तो एक पैमाना सेट हो गया है क्योंकि दर्जनों ऐसे नेता हैं जो जेल में बंद हैं, वो भी फिर जमानत याचिका लगा देंगे, उनको भी फिर जमानत मिल जाएगी।
देखिए, बहुत सीधी सी बात है, सत्तर हजार करोड़ का जो कॉमनवेल्थ घोटाला हुआ था उसमें बहुत सारे लोग जेल में हैं। कल को वो नॉमिनेशन फाइल कर देंगे, कहेंगे हमको चुनाव प्रचार के लिए छूट चाहिए। एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ के टू जी घोटाले वाले बहुत सारे अभी जेल में हैं, वो भी कहीं नॉमिनेशन फाइल करके बोलेंगे जी हम केजरीवाल को तो आपने दे दिया जो चुनाव लड़ ही नहीं रहे थे, हम तो चुनाव लड़ रहे हैं, हमको भी दे दीजिए। एक लाख छियासी हजार करोड़ का कोयला घोटाला है, उसमें से कोई नॉमिनेशन फाइल करेगा, कहेगा हमको जी दे दो। बहुत सारे जासूस, जासूसी में जो बहुत सारे लोग गिरफ्तार हैं, बहुत सारे लोग देशद्रोह में गिरफ्तार हैं, बहुत सारे लोग अलगाववाद की घटनाओं में गिरफ्तार हैं, बहुत सारे लोग धर्मांतरण के घटनाओं में गिरफ्तार हैं, बहुत सारे लोग मजहबी उन्माद फैलाने के आरोप में गिरफ्तार है, एक खालिस्तानी गिरफ्तार है। ऐसे बहुत सारे लोग तिहाड़ में हैं और भारत के अलग अलग जेल में है। अगर ये जो Supreme Court ने डिसीजन लिया है, अगर ये नजीर बन गया तो आने वाले टाइम में एक कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस खड़ी हो जाएगी।
हम्म।
सब लोग कहेंगे, और वैसे भी अभी सोशल मीडिया में बात हो रही है, किसान कह रहा है जी अब जैसे केजरीवाल के लिए चुनाव प्रचार इंपॉर्टेंट है, वैसे हमारे लिए फसल की बुआई और फसल की कटाई इंपॉर्टेंट है। कल को किसान बोलेगा जी हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट हमारी फसल की बुआई कटाई, हमको भी बेल दे दो। कल को कोई मजदूर कहेगा जी हमको अपना घर बनाना है, हमारे घर में छप्पर है, हमको पक्का घर बनाना है, हमको अपना, हमको इसके लिए दे दो। कुछ लोग फ्रॉड में फंसे हुए हैं, कहेंगे जी वो बिजनेस करते थे जी हमको अपनी फैक्ट्री बनाना है, फैक्ट्री बनाने के लिए हमको बेल दे दो। कल को कोई जो है वकील कहेगा जेल में है, हमको जी बहस करना है, हमको जेल दे दो। कोई चार्टेड अकाउंटेंट कहेगा जी ऐसा है जी हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लोजिंग का टाइम आ चुका है, हमारे सारे कस्टमर परेशान है, हमको हिसाब किताब करना है। कल को कोई डॉक्टर जो किडनी में, किडनी बेचने का आरोप में जेल में बंद है, वो बोलेगा जी हमको ऑपरेशन करना है, हमको जी एक हफ्ते की जेल दे दो, हम जाके जो है बेल दे दो, हम जाके जो है ऑपरेशन करके आएंगे। तो ये एक बहुत बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस खड़ी हो जाएगी। मैं आशा करता हूं ये एक टेम्परेरी बेल दी गई है, अब चूंकि अगली सुनवाई फिर से होगी, केजरीवाल जी एक जून को फिर जेल में जाएंगे, उसके बाद Supreme Court इसको करेक्ट कर लेगा और हो सकता है कुछ ऐसा आगे आने वाले टाइम में उसको क्लियर भी कर दें कि भैया ये कोई दूसरों के लिए नज़ीर नहीं है, ये जो फैसला है नज़ीर नहीं है। लेकिन एक बार ये ज़रूर हो गया है कि आम आदमी और खास आदमी में एक जो डिफरेंस क्रिएट हो गया, उसके वजह से पूरे देश में लोग अपने अपने जो जहां बोल पा रहा है, कोई फेसबुक पे लिख रहा है, कोई ट्विटर पे लिख रहा है, कोई इंस्टाग्राम पे लिख रहा है, सब लोग यही कह रहे हैं कि आम आदमी को जेल और खास आदमी को बेल, क्या यही न्याय है? मेरा ये मानना है कि अब समय आ चुका है कि पुलिस व्यवस्था, न्यायिक व्यवस्था और प्रशासनिक व्यवस्था में आमूल चूल परिवर्तन किया जाए। ये जो गुलामी वाली न्यायिक व्यवस्था चल रही है, जिसमें कोई क्लैरिटी, कोई क्लैरिटी नहीं है, कुछ लिखा नहीं हुआ है, अब समय आ गया है कि भारत में एक one nation one judicial charter लागू किया जाए, जिससे इस तरीके की चीजें डिसबैलेंस जो हो रही हैं ना हो। अल्टीमेटली Namrata जी, पांच करोड़ मुकदमे भारत में चल रहे हैं, पांच करोड़ मुकदमे से पांच करोड़ परिवार टेंशन में है। एक परिवार में एवरेज छह आदमी मान के चलिए, माता पिता, पति पत्नी और दो बच्चे, छोटा परिवार है तो, तो यानी पांच करोड़ मुकदमे के कारण तीस करोड़ भारतीय टेंशन में है, यानी लगभग एक अमेरिका के बराबर जनसंख्या भारत में मुकदमों के कारण टेंशन में है। ऑस्ट्रेलिया की जनसंख्या दो करोड़ है, यानी पंद्रह ऑस्ट्रेलिया के बराबर भारत में लोग मुकदमों के कारण टेंशन में है। कनाडा की जनसंख्या चार करोड़ है, इसका मतलब लगभग आठ, कनाडा का आठ गुनी जितनी जनसंख्या होती भारत में मुकदमों के कारण टेंशन में है। रूस की जनसंख्या पंद्रह करोड़ है, इसका मतलब दो रूस भारत में मुकदमों के कारण टेंशन में है। कायदे से Supreme Court को ऐसे विषयों पे गंभीर प्रयास करना चाहिए। मैं कई बार लिख चुका हूं, कई बार बोल चुका हूं कि अब समय आ चुका है कि supreme court justice within year के ऊपर काम करे, एक साल के अंदर सबके मुकदमों का फैसला हो। ये आम और खास के बीच में चला आ गया है कि छोटा वकील है तो उसको छह महीने की तारीख मिलेगी, बड़ा कोई वकील आ गया तो उसको हर हफ्ते की तारीख मिलेगी। केजरीवाल का मुकदमा है तो डे टू डे सुनवाई होगी, वीकली डेट पड़ेगी, और वही कोई गरीब किसान मजदूर या और भी कोई बेचारा है, उसको अगर मुकदमा है तो उसको छह छह महीने की तारीख पड़ेगी। ये जो अनियमितता हो चुकी है, ये जो डिसबैलेंस है, इससे समाज में न्यायपालिका की जो इज्जत है ना वो कम हो रही है। इसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट की इज्जत कम हो रही है। इसलिए मैं पहले भी सुप्रीम कोर्ट से कह चुका हूं, आज फिर से मैं पब्लिकली कह रहा हूं, अब समय आ चुका है कि सुप्रीम कोर्ट सबसे पहले police reform, judicial reform, administrative reform में काम करे। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ये सुनिश्चित करे कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का मुकदमा एक साल में डिसाइड हो, हाई कोर्ट का एक साल में डिसाइड हो, सुप्रीम कोर्ट का एक, एक साल में डिसाइड हो। केजरीवाल जी के खिलाफ बड़े गंभीर अपराध है, 170 मोबाइल तोड़ने का अपराध है, कोई छोटा मोटा नहीं है। 170 मोबाइल तोड़ने का उनके ऊपर आरोप है, उनको घोटाले का मास्टरमाइंड माना गया है। अब सवाल यह है कि जो प्यादे हैं वो जेल में हैं,
हम्म।
तो मास्टरमाइंड को बेल मिल रही है, और वो भी कैसे बेल मिल रही है? चलो अगर पत्नी की गंभीर तबीयत तबीयत बहुत गंभीर खराब हो गई हो, माता पिता की बहुत गंभीर तबीयत खराब हो गई हो, जेल में हो, मरने जीने का सवाल हो, ऐसे केसेस में तो एक बार फिर भी इंटरिम रिलीफ मिलती है। लेकिन चुनाव प्रचार करने के लिए, चुनाव प्रचार कोई फंडामेंटल राइट नहीं है, चुनाव प्रचार कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है, चुनाव प्रचार लीगल राइट नहीं है। यहाँ लोग जेल में रहते हैं, उनको चुनाव लड़ने पे वो तो चुनाव जो है मतलब वोटिंग नहीं कर सकते। जेल में बंद व्यक्ति वोट नहीं कर सकता, जेल में बंद व्यक्ति को वोट करने के लिए जमानत नहीं मिलती, फिर जेल में बंद व्यक्ति को वो प्रचार करने के लिए जो बेल मिल रही है, ये बहुत गलत इंसिडेंट, मतलब एक प्रेसिडेंट सेट हो गया है। मैं आशा करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट इस पे आने वाले जब अगली डेट पड़ेगी, भाई स्वाभाविक सी बात है एक जन जून तक के दिया है तो आगे इस पे कार्रवाई होगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन मेरा ये मानना है कि अब एक पुलिस रिफॉर्म ज़रूरी है, जुडिशियल रिफॉर्म ज़रूरी है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म ज़रूरी है, तभी सबको एक तरीके से न्याय मिलेगा। ये जो आम आदमी और खास आदमी के बीच में जो खाई बढ़ती जा रही है, खासतौर पर कोर्ट में, वो रुकेगा
हम्म। लेकिन जिस बात का डर था वही साबित होता हुआ नजर आ रहा है। जब ये बहसबाजी चल रही थी तो ईडी की तरफ से ये दलील दी गई थी कि आप गलत नजीर पेश कर रहे हैं और जो चीज आप बोल रहे थे वही ईडी ने भी बोली थी। अब देखिए, खबर ये निकल कर आई है कि जो अमृतपाल, जिसके ऊपर एनएसए लगा हुआ है, खालिस्तान समर्थक जो इस वक्त जेल में है, उसने भी याचिका लगा दी है कि मुझे भी जमानत दे दो, मुझे भी पंजाब की कोई खडूरा करके कोई सीट पड़ती है वहां से चुनाव लड़ना है। हालांकि वो याचिका खारिज हो गई। तो जिस बात का डर था ईडी को या जो बात आप कह रहे हैं वो तो होने लगा है अब।
नहीं। वो बिल्कुल इस चूंकि इस जो बेल का ऑर्डर है, इसमें अगर एक लाइन ये भी होती कि भाई ये जो हमारा फैसला ये केवल केजरीवाल के लिए है, ये किसी के लिए नजीर नहीं है, तो भी ठीक रहता। लेकिन अगर वो लिखते कि ये केवल केजरीवाल के लिए, किसी के लिए नजीर नहीं है, तो एक अलग बवाल शुरू हो जाता कि केजरीवाल के लिए अलग से क्यों ये सुविधा दी गई है।
बिल्कुल।
तो ये समस्या आने वाले टाइम में बहुत बड़ी, कहते नहीं एक वो शीशा लेदर करा देना, एक फैसले का, एक कोर्ट का जो है मतलब पूरे ऑर्डर का ही शीशा शीशा लेदर हो जाना, तो एक बहुत गलत ही प्रेसिडेंट सेट हुआ है।
और इस तरीके के फैसले से बचना चाहिए। इससे न्यायपालिका विशेष रूप से सुप्रीम कोर्ट के जो इज्जत होती है आम जनता के मन में उसकी कम होती है। और इसके पहले एक और भी घटना हुई थी, तीस्ता सीतलवाड़ के लिए सैटरडे के दिन कोर्ट खुली थी। सैटरडे को छुट्टी होती है, सैटरडे संडे सुप्रीम कोर्ट बंद रहता, फाइव डे वर्किंग होती सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन तीस्ता सीतलवाड़ के लिए सैटरडे को सुप्रीम कोर्ट खुली थी, सैटरडे को स्पेशल बेंच बनी थी और उनको बाकायदा जमानत भी मिल गई। तो उस समय भी लोगों के मन में मतलब एक चीज आई। इसके पहले आतंकवादियों के लिए एक बार रात को कोर्ट खुली, उससे लोगों के मन में आया कि भाई यार आतंकवादियों के लिए रात को कोर्ट खुल सकती तो आम जनता के लिए क्यों नहीं खुलती सुप्रीम कोर्ट।
ठीक है।
तीस्ता सीतलवाड़ के लिए सैटरडे खुल सकती तो आम जनता के लिए सैटरडे क्यों नहीं खुल सकती। अब दूसरा ये तीसरा ये घटना हुई है पिछले दो तीन साल के अंदर, जहां पे बाकायदा एक व्यक्ति को जो मास्टरमाइंड है, ईडी कह रहा है इनके खिलाफ गंभीर हमारे पास सबूत हैं पूरी की पूरी, और ये सच्चाई भी है। अगर इतना बड़ा शराब घोटाला हुआ तो मैं नहीं मानता हूं कि उसको सिसोदिया ने खुद ही कर लिया या नीचे के लोगों ने खुद ही कर लिया या कविता ने खुद ही, ऊपर से कहीं ना कहीं कुछ इंस्ट्रक्शन आया होगा तभी कुछ हुआ होगा, ऐसे मुझे लगता है। दूसरा, अगर वास्तव में जमानत देनी थी तो सुप्रीम कोर्ट ये भी कह सकता था, एक काम करो भाई, आपको जमानत चाहिए, आप अपना narco test polygraph brain mapping करा लो और उसकी रिपोर्ट हमें ले आओ। अगर बार बार केजरीवाल जी की तरफ से दलील दी जा रही है कि मैं निर्दोष हूं, मैं निर्दोष हूं, मैं निर्दोष हूं, तो मुझे समझ में नहीं आया कि सुप्रीम कोर्ट केजरीवाल को यह क्यों नहीं कह रहा है कि आप निर्दोष हो तो आप नार्को टेस्ट क्यों नहीं करा लेते, अपना पॉलीग्राफ क्यों नहीं करा लेते, आप ब्रेन मैपिंग क्यों नहीं करा लेते हो। अल्टीमेटली टेक्नोलॉजी आ चुकी है ना। पहले सुप्रीम कोर्ट में मोटी मोटी फाइलें होती थी, आज की डेट में टेक्नोलॉजी का यूज हो रहा है, ऑनलाइन हियरिंग हो रही है, सुप्रीम कोर्ट में भी जो है फाइलें बंद हो चुकी हैं, बाकायदा पीडीएफ कॉपी भी जाने लग गई है। अगर हर जगह एडवांस ही पा सकती है तो सच्चाई उगलवाने के लिए टेस्ट क्यों नहीं करा सकते? अगर हर चीज में एआई, अब तो इवन कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट भी एआई का यूज कर रहा है, जो आप बहस करते हैं वो बाकायदा लिखा जाता है वहां ऑनलाइन, मतलब अपने आप उसकी स्क्रिप्ट भी चलती रहती है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने अगर एक बार ये कह दिया होता कि हम आपको जमानत दे देंगे, क्या आप अपना नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कराने के लिए तैयार हो? अगर केजरीवाल जी कह देते हाँ मैं अपना narco test polygraph brain mapping कराने के लिए तैयार हूं, उसके बाद अगर उनको जमानत मिलती तो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई आ, मतलब कोई उंगली नहीं उठाता। आज जो इस फैसले पर उंगली उठ रही है उसका एक बड़ा कारण यह है कि केवल दोनों पक्षों की दलील सुनी गई। ईडी कह रहा है कि हमारे पास मोबाइल तोड़ने का है, ये है, ये है, सबूत मिटाने का फैसला है। दूसरी तरफ वो कह रहे हैं मैं निर्दोष हूं। तो ईडी झूठ बोल रहा है या केजरीवाल झूठ बोल रहे हैं, इसका एक ही तरीका था, narco test polygraph brain mapping.
अच्छा, ये बताइए, 2 जून को सरेंडर करने के लिए कहा गया है, सशर्त अंतरिम जमानत मिली है ये, तो ये 2 जून को जो कहा गया है, उम्मीद है कि वो बाहर ही रह सकते हैं या फिर सरेंडर करना ही होगा, कोई ऑप्शन नहीं है?
नहीं, सरेंडर करना होगा। ऑर्डर में साफ साफ लिखा हुआ है कि आपको एक जून तक के लिए दिया जा रहा है, चूंकि एक, एक जून को चुनाव है तो उस दिन आप तक चुनाव तक रही है, जो फाइनल जो अपना है वो एक जून को है, तो दो जून को तो उनको सरेंडर करना ही पड़ेगा।
ठीक।
लेकिन सवाल फिर वहीं खड़ा हो गया।
हम्म।
कि आप कैसे आपने मान लिया कि केजरीवाल निर्दोष हैं, कैसे आपने मान लिया कि केजरीवाल के खिलाफ जितने सब एविडेंस आ रहे हैं गलत है, और फिर चुनाव प्रचार के लिए, आज तक चुनाव प्रचार के लिए इतिहास, मतलब 1950 से Supreme Court चल रही है, 2024 आ गया है, आज तक चुनाव प्रचार ग्राउंड किसी ने लिया नहीं था और चुनाव प्रचार के बेसिस पे किसी को जमानत मिली नहीं थी।
ठीक। हम्म।
पहली बार हो रहा है कि उन्होंने कहा कि हम चूंकि मुख्यमंत्री हैं, हम पार्टी के अध्यक्ष हैं, हमको चुनाव प्रचार करना है, हमको जमानत दे दिया जाए, और उनको जमानत मिल भी गई।
लेकिन कुछ लोग Ashwini जी तर्क दे रहे हैं कि रेप के केस में कोई अंदर जाता है, मर्डर के केस में अंदर जाता है तो उसको भी जमानत मिल जाती है, केजरीवाल पे इतना हो हल्ला क्यों हो रहा है?
आसाराम जी को तो आज तक जमानत नहीं मिली।
हम्म।
आसाराम जी को तो, आसाराम भी तो अंदर है ना, उनको क्यों जमानत नहीं मिल गई? ऐसे बहुत सारे लोग हैं। हाँ, पैरोल मिलती है, माता खत्म हो गए, पिता खत्म हो गए, भाई खत्म हो गया, बहन खत्म हो गई, बेटा खत्म हो गया, और ऐसे बहुत गंभीर बीमारी है, ऐसी बीमारी है जिसका इलाज वहां नहीं हो पा रहा है, उसको मिलती है। ऐसे नहीं मिलती है कि चुनाव प्रचार करने के लिए।
बहुत लाइट रीजन है ये।
ये, ये, ये बहुत ही गम, मतलब कहा ना, चुनाव प्रचार करना ये, ये, और आप चुनाव लड़ भी नहीं रहे, और चुनाव प्रचार करना फंडामेंटल राइट नहीं है, चुनाव प्रचार करना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है, चुनाव प्रचार करना लीगल राइट नहीं है, जेल में बंद व्यक्ति को वोट देने का अधिकार नहीं है।
हम्म। वो भी जब आप लड़ नहीं रहे हैं। हम्म।
जब जेल में बंद व्यक्ति को वोट देने का अधिकार नहीं है तो जेल में बंद व्यक्ति को चुनाव प्रचार का अधिकार कैसे मिलता है, जबकि वोट देना ये एक लीगल राइट है। कल को लोग जो जेल में बंद हैं वो एप्लीकेशन डाल के कहेंगे ऐसा है जी आपने जब चुनाव प्रचार करने के लिए छूट जमानत दे दिया तो हमको वोटिंग के लिए भी जमानत, जमानत दे दो, ऐसे फिर तो लोग मानना शुरू कर देंगे ना, तो एक बहुत बड़ी कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन क्राइसिस से खड़ी हो जाएगी।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब मनीष सिसोदिया के क्या चांसेस हैं, क्योंकि आप जैसे स्टार्टिंग में बोल रहे थे कि बड़ा जो सरगना है, जो मास्टरमाइंड जिसको ईडी बता रही है, अगर उसको अंतरिम जमानत मिल सकती है तो फिर मनीष सिसोदिया के क्या चांसेस हैं?
देखिए, मुझे तो अभी लग रहा है कि अब तो अभी नहीं मिलने वाली जमानत, फिलहाल जमानत नहीं मिलने वाली है, केजरीवाल जी को भी नहीं मिलने वाली है।
ठीक।
ये जो मिल गई है अपना चुनाव प्रचार के लिए, अब चलो वो तो मिल गई है, उस पर और ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके के एविडेंस अभी कोर्ट्स में आ रहे हैं, अल्टीमेटली हम तो, हम लोगों के सामने तो वो जो छपता है, जो बहस होती है उसको हम ऑब्जर्व करते हैं, उसके आधार पे मुझे नहीं लगता है कि केजरीवाल, सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया इनको जमानत मिलने वाली है।
ठीक है। अच्छा, एक बयान अमित शाह का सामने आया है जिसमें एक रिपोर्टर ने उनसे पूछा कि अब बाहर आ गए हैं अरविंद केजरीवाल, तो एकदम अमित शाह ने कहा कि आप पहले पूरा ऑर्डर पढ़िए, परमानेंट तो आए नहीं है, टेम्पररी है। और दूसरी बात, जब जब वो प्रचार के लिए जाएंगे तब तब जनता को शराब घोटाला याद आएगा। आप मान रहे हैं कि केजरीवाल, हालांकि एज अ सुप्रीम कोर्ट के वकील मैं आपसे सवाल पूछूं या एज अ नागरिक पूछूं, मुझे बताइए अगर अरविंद केजरीवाल लोगों के बीच में जाएँगे तो आएगा लोगों के जहन में कि ये तो शराब घोटाले में आरोपित है, अंदर है, बाहर आ गया है, क्या फर्क पड़ता है?
देखिए, स्वाभाविक सी बात है, पहली बात तो केजरीवाल जी वहीं जाएँगे जहाँ उनके समर्थक होंगे, और केजरीवाल जी को सुनने वही आएगा जो जो उनका समर्थक है।
हम्म। जो उनका समर्थक। हम्म।
आज की डेट में दल गुलामी इतनी तगड़ी हो चुकी है, पार्टियों ने, आम जनता अपना बुद्धि विवेक लगभग खो चुकी है, वो पार्टियों की गुलाम हो चुकी है, नेताओं की गुलाम हो चुकी है, उसकी आंख कान बंद हो चुके हैं। आम जनता इतना विवेक जल्दी उपयोग कर नहीं रही है, एक बड़ी दिक्कत ये हो रही है। हाँ, लेकिन एक बात तो आया कि भाई केजरीवाल को जमानत मिल गई है, अब ये भी हो सकता है कि हमको जमानत मिल गई, जमानत मिल गई, अब आम जनता को ये भी नहीं बताएँगे हम केवल एक जून तक के लिए आए हुए हैं। हो सकता है केजरीवाल अपने चुनावी सभा में थोड़ी बताएँगे कि हमको ये बोला है सुप्रीम कोर्ट ने फ़ाइल साइन नहीं करोगे, किसी गवाह से नहीं मिलोगे, किसी को फोन नहीं करोगे, सीएम के ऑफिस में नहीं जाओगे। अल्टीमेटली जो रिस्ट्रिक्शन लगाई है तो सुप्रीम कोर्ट ने रिस्ट्रिक्शन तो पूरी लगा दिया कि आप कोई भी ऑफिशियल वर्क नहीं करेंगे, यानी मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठेंगे नहीं आप, कोई साइन नहीं करें, कुछ नहीं करें, बस जाइए चुनाव प्रचार करके आ जाइए। और ये भी कह दिया है कि इस केस के बारे में आप कोई जनता से बात नहीं करेंगे। अब कोई मान लीजिए रिपोर्टर पूछता भी है तो भी शायद वो ये नहीं कह पाएँगे मैं निर्दोष हूं। अगर वो कहेंगे मैं निर्दोष हूं तो सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट भी हो जाएगा, उस बेल कंडीशन में लिखा हुआ है आप इस बारे में बात नहीं करेंगे। भाई किसी पत्रकार को सवाल पूछने से सुप्रीम कोर्ट ने नहीं रोका है, लेकिन केजरीवाल जी को जवाब देने से रोका हुआ है।
जवाब देने से।
अब मान लो कोई पत्रकार ये कह देता है कि भाई केजरीवाल जी आप जो है आपके खिलाफ ये था 170 आपके मोबाइल तोड़ने का आरोप है, ये तो केजरीवाल जी कैसे बोलेंगे नहीं मैं तो निर्दोष हूं, बोल ही नहीं सकते। सुप्रीम कोर्ट ने बोला आप जवाब नहीं देंगे। तो अब केजरीवाल जी के लिए एक बड़ा धर्म संकट खड़ा हो गया। जहां जाएंगे मीडिया, अगर वो मीडिया से बच के रहे तो ठीक है, लेकिन अगर मीडिया उनके पास पहुंची तो पहला सवाल यही आएगा केजरीवाल जी क्या हुआ, 170 मोबाइलों का क्या हुआ, आपने क्यों तोड़ा, आपने तोड़ा कि नहीं तोड़ा, और वैसे भी आपके ऊपर जो आरोप है ये सही है कि गलत है, आपके ऊपर जो शराब घोटाले का आरोप है सही है गलत। अगर वो कहते हैं ये आरोप गलत है तो सुप्रीम कोर्ट की अवमानना, आज चुप रहते हैं तो मौनम स्वीकार लक्षणम।
हम्म।
अगर केजरीवाल शांत रहते हैं तो मौन रहेंगे तो मौन मौनम स्वीकार लक्षणम, और अगर कहते हैं कि नहीं मैं निर्दोष हूं तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का वायलेशन। तो अब उनके लिए डबल धर्म संकट हो चुका है।
ठीक है, तो ये केजरीवाल को लेकर जो भी सवाल जवाब थे वो तो मैंने अश्विनी उपाध्याय से समझे। अब बात कर लेते हैं बढ़ती जनसंख्या को लेकर, हिंदुओं की नहीं मुसलमानों की।
देखिए Namrata जी, मैं पिछले दस वर्ष से जो बात कह रहा था वो पहली बार सरकार के द्वारा बनाए गए एक कमेटी ने इसको बात कहा है।
हम्म।
मैं पिछले दस साल से ही कह रहा हूं कि भारत की डेमोग्राफी बहुत तेजी के साथ बदल रही है, और मैंने इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में जब पीआईएल फाइल किया था पॉपुलेशन कंट्रोल ला के, उसके लिए एफिडेविट दिया हुआ। एफिडेविट पर आदमी सच बात कोई गलत नहीं कह सकता, आंकड़े आपके गलत नहीं हो सकते।
भारत में कुल केंद्र शासित राज्य और नॉर्मल राज्य मिला के 36 है, मतलब 28 राज्य हैं और 8 यूनियन टेरिटरी हैं, टोटल हो गए 36।
छत्तीस।
इस 36 में से 9 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख खत्म हो चुके हैं। तो 36 में से 9 का मतलब 25% राज्य आपके यहाँ से निकल गए, ठीक है। भारत में इस समय कुल 800 जिले हैं। 800 जिलों में से 200 जिलों में हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख खत्म हो चुके हैं। तो 800 में 800 जिलों में से 200 जिले मतलब 25% जिले। कुल 1500 तहसीलें हैं, 1500 तहसीलों में कुल 6000 तहसीलें हैं, 6000 तहसीलों में से 1500 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। तो यानी 25% तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। भारत के बॉर्डर पे टोटल 300 तहसीलें हैं, Pakistan border, Nepal border, Bangladesh border, फिर इधर महाराष्ट्र में समुद्र का बॉर्डर, फिर राजस्थान में जो गुजरात का में समुद्र का बॉर्डर, जो भारत का बॉर्डर बॉर्डर है, इस बॉर्डर पे हिमालय बॉर्डर, इस पे टोटल 300 तहसीलें हैं जो बॉर्डर को हमारी टच होती है। इन सौ तीन सौ की 300 तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है, यानी 100% तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है, 300 की 300। ये अब हिंदू कम हो रहा है और मुस्लिम्स बढ़ रहे हैं, इसका फर्क क्या है? हिंदू कम होने का मतलब है कि वसुधैव कुटुंबकम की भावना खत्म हो रही है। हिंदू कम होने का मतलब नारी तू नारायणी की भावना कम हो रही है। हिंदू कम होने का मतलब सर्वमंगल मांगल्ये, सबका कल्याण हो, वो भावना कम हो रही है। हिंदू खत्म होने का मतलब यत्र नारस्तु पूजते रमनते तत्र देवता, वो वो विधान खत्म हो रहा है। हिंदू खत्म होने का मतलब हो, होली खत्म हो रही है, दिवाली खत्म हो रही है, रक्षाबंधन खत्म हो रहा है, नारी पूजा बंद हो रही है, नवरात्रा बंद हो रहा है। हिंदू जहां खत्म हो रहा है यही तो हो रहा है ना। तो इसलिए ये बहुत, भाई हिंदू का मतलब क्या होता है?
बिल्कुल।
हिंदू कहता धर्म की जय हो, हिंदू कभी नहीं कहता केवल हिंदुओं की जय हो, जबकि दूसरे रिलीजन कहते हैं हमारे रिलीजन की जय हो।
हम्म।
हिंदू कहता अधर्म का नाश हो, कभी नहीं कहता जो हिंदू नहीं है उसका नाश हो जाए।
हम्म।
लेकिन दूसरे रिलीजन कहते हैं भैया जो हमारे नहीं मानता वो काफिर है, जो हमें नहीं मानता नॉन बिलीवर है, वो खत्म हो जाए तो अच्छा है। हिंदू कहता है प्राणियों में सद्भावना, कभी नहीं कहता केवल हिंदुओं में सद्भावना हो, पूरे प्राणियों में, पूरे जगत में सद्भावना हो, प्यार से सब लोग रहें। रिलीजन वाले नहीं कहते हमारे खत्म होना चाहिए। तो ये जो धर्म और रिलीजन के अंतर है, जो हमने एक तो बहुत मिथ्या कह दिया कि सारे धर्म एक समान होते, सारे धर्म समान नहीं होते, धर्म तो एक ही है, सनातन धर्म है, बाकी तो रिलीजन है। और सारे पंथ भी एक समान नहीं होते। जैसे एक व्यक्ति की दो आंख एक समान नहीं होती, दोनों हाथ एक समान नहीं होते, सारी उंगलियां एक समान नहीं होती हैं, इवन एक ही माँ के पेट से पैदा हुए दो जुड़वा बच्चे एक समान नहीं होते, वैसे सारे रिलीजन भी एक समान नहीं होते। इसलिए समान नहीं होते, सारे रिलीजन की टीचिंग अलग अलग है। भाई हमारे यहाँ तो ये कहा गया ना हिंदू धर्म में कि भाई अपनी इंद्रियों पे नियंत्रण करो, अष्टांग योग करो, यम नियम का पालन करो। देखिए चिंता की बात यह है कि हम पूरी दुनिया से गायब होते चले जा रहे हैं।
अफगानिस्तान, जिसको पहले गंधार कहते थे, जहां दुर्योधन का ननिहाल था, जहां जहां से माता गांधारी आई थी, जहां दुनिया का सबसे बड़ा शिव मंदिर था, आज वहां की रेट देख लीजिए, वो अफगानिस्तान बन गया है। फटेहाल है, बदहाल है, रोटी वहां पर लोग ठीक से नहीं मिल पा रही है, लोग कपड़े के लिए और छोटे छोटे काम के लिए वहां अपने शरीर के अंग बेच रहे हैं। ये सिचुएशन आ चुकी है, रोज बम धमाके हो रहे हैं। और सबसे दुर्भाग्य एक देखिए, वहां एक आतंकवादी संगठन वहां राज कर रहा है, दुर्योधन का ननिहाल था। दूसरी तरफ राजा भरत का ननिहाल कैकेयी, जहां से माता कैकेयी आई थी, उसको आज के डेट में पाकिस्तान कहते हैं। बदहाल है, फटेहाल है, रोज बम धमाके हो रहे हैं। अगर हिंदू धर्म खत्म हो रहा है तो उसके साथ अशांति बढ़ती है। पूर्वी बंगाल आज की डेट में बांग्लादेश बन गया और जब से वहां हिंदू कम होते चले जा रहे हैं, उसके बाद आप देख लीजिए किस तरीके से वहां पर अशांति बढ़ती जा रही है, अराजकता बढ़ती जा रही है, कट्टरपंथ बढ़ता जा रहा है, जिहाद बढ़ रहा है, मजहबी उन्माद बढ़ रहा है, लोगों के घर जलाए जा रहे हैं। तो सनातन धर्म ये समता सिखाता है, समरसता सिखाता है, भाईचारा सिखाता है, सबको विश्व बंधुत्व सिखाता है। वहीं दूसरी तरफ जो इस्लाम है वो नहीं सिखाता। और इस बात को बाबा साहब अंबेडकर अपनी किताब में भी कह चुके हैं। बाबा साहब अंबेडकर तो इसलिए बार बार कहते थे कि हम ये जो विभाजन हुआ इसको मानते नहीं। बाबा साहब अंबेडकर कह रहे थे जब रिलीजन के आधार पर विभाजन हुआ है तो पूरा का पूरा आप इसको क्लियर कर लीजिए। बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं जब पाक नापाक वाली सोच पे विभाजन हुआ है तो सारे पाक लोगों को पाकिस्तान भेज दीजिए और जितने नापाक हैं उनको सबको भारत में रख लीजिए। अल्टीमेटली जो विभाजन हुआ इसलिए पाक नापाक वाली सोच पे हुआ था। अब चलो विभाजन भी हो गया सैंतालीस में, पहले आपका अफगानिस्तान आपका हिस्सा था निकल गया, पाकिस्तान आपका एक नया देश बन गया, बांग्लादेश आपका एक नया आपके हिस्से से निकल गया। अब उसके बाद नौ राज्यों में खत्म, 200 जिलों से खत्म, 1500 तहसीलों से खत्म, बॉर्डर की 300 तहसीलों से खत्म। ये जो खतरा है अगर इसको तत्काल नहीं रोका गया, आने वाले 20 से 25 साल के बाद बहुत भयानक स्थिति होगी। और एक बार मैं बात बार एक बात मैं बार बार कहता हूं, आज के नेता 25 साल के बाद किसी को बचाने नहीं आएंगे। आज के नेता जो अपने अपने बड़े बड़े भाषण देते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं ना, ये 25 साल के बाद किसी का घर जब जलेगा तो बचाने नहीं आएंगे। इसलिए मैं जनता से कहता हूं, दल गुलामी छोड़ो, पार्टियों की गुलामी छोड़ो और एकदम स्पष्ट बोलो, हमको घुसपैठ नियंत्रण कानून चाहिए, हमको धर्मांतरण नियंत्रण कानून चाहिए, हमको जनसंख्या नियंत्रण कानून चाहिए, हमको समान शिक्षा कानून चाहिए, हमको समान नागरिक संहिता कानून चाहिए। इस पूरा जो डेमोग्राफी में बदलाव हो रहा है, इसका एक ही तरीका है, समान शिक्षा लागू हो, सब लोग दसवीं तक एक समान शिक्षा एक किताब जैसी होनी चाहिए, समान नागरिक संहिता हो, जो इस्लामिक ये शरीयत एक्ट चल रहा है, अलग अलग कानून चल रहे हैं, ये बंद हो, और धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून बने और घुसपैठ और जनसंख्या विस्फोट। नहीं तो भारत का विभाजन 25 साल के बाद फिर होगा, जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था, दो हज़ार सैंतालीस में भी फिर होगा अगर हमने ये पांच कानून तत्काल नहीं बनाए तो।
और इसमें मुझे लगता है चर्चा हमें करनी चाहिए लव जिहाद को लेकर भी। अगर इस तरीके से जनसंख्या बढ़ रही है तो फिर ये आंकड़ा भी बढ़ना तय है।
निश्चित रूप से देखिए, जब आप किसी एक जिहाद में कई चीजें होती हैं, मर्डर होता है, घर जलाया जाता है, कई चीजें की जाती हैं। जब किसी पुरुष को या किसी लड़के को मारा जाता है तो एक हिंदू कम होता है, लेकिन अगर एक हिंदू लड़की को इस्लाम में ले लिया जाता है तो एक तरफ तो एक परिवार कम हो गया हिंदू का, दूसरी तरफ इस्लाम में एक परिवार बढ़ गया। अब पता चला उससे आठ बच्चे हो रहे हैं, दस बच्चे हो रहे हैं, तो एक तरह डबल नुकसान हुआ ना, एक पूरा परिवार हिंदू का कम, क्योंकि लड़की तो जननी है, वो अल्टीमेटली शादी ब्याह के बाद फिर बच्चे भी होंगे। एक तरफ दूसरी, एक तरफ हिंदू एक पूरा परिवार खत्म, दूसरी तरफ एक मुस्लिम में पूरा परिवार बढ़ गया। और ये जो जिहाद की घटनाएं हो रही हैं, आप उठा के देखिए ना कितने हो चुके हैं। नेहा को मार दिया, साक्षी को मार दिया, श्रद्धा को मार दिया, नीतू को मारा, सीमा गौतम, वर्षा, सुशीला, निधि गुप्ता, उमा, बबली, निशा, एकता, नैना, प्रिया, कशिश परमार, सीमा, अर्चना, हिना तलरेजा, नीलम अहिरवार, प्रभा कुमारी, नीलम यादव, मुनिया, तनिष्का शर्मा, शिवानी, निकिता तोमर, स्वाति, अंतिमा, प्राची राणा, नील कुसुम, सुनीता कुशवाहा, यशोदा, सोनम शुक्ला, अंबिका, रूपाली, उर्वी वैष्णव, मानसी, रूबी कुमारी, ममता देवी, रुबिता, अंजलि, ममता बिष्ट, निधि पासवान, अदिति, आद्या, अमृता, अभिलाषा, भावना, वीना, दीपा, छवि, दृष्टि, इशिका, एकता, लक्षिता, रिया, नीना, कनिषा, हर्षिता। ऐसे कोई ऐसा हफ्ता नहीं गुजरता। और अभी अभी एक रानी यादव का आपने सुना होगा, बरेली में हुआ है। रानी यादव ने जब मना किया तो उसको बीच से काट दिया, धड़ उसका। अभी इसके पहले केरल में हुआ था, नेहा का हुआ था, अभी बरेली में हुआ है, बीचों बीच उसके दो टुकड़े हो गए रानी यादव के, पंद्रह साल की बिटिया थी वो। तो ये बहुत गंभीर है और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि न शिक्षा में संस्कार है और न कानून का खौफ है। ऐसी घटनाएं सिंगापुर में नहीं होती, ऐसी घटनाएं चीन में नहीं होती, लेकिन भारत में हो रही क्यों? क्योंकि शिक्षा में संस्कार नहीं है, कानून का खौफ नहीं है। जब तक ये मदरसे बंद नहीं होंगे, समान शिक्षा लागू नहीं होगी, तब तक एक एक दूसरे का सम्मान करना लोग सीखेंगे नहीं और ये जिहाद, लब जिहाद, लैंड जिहाद, ये जिहाद, वो जिहाद चलता रहेगा। वो इसलिए चलता रहेगा कि स्कूलों में सिखाया जा रहा है, मदरसों में, कि जब तक हम इक्यावन परसेंट नहीं हो जाएंगे तब तक कयामत की रात नहीं आएगी। जब कयामत की रात नहीं आएगी तब तक डिसीजन नहीं होगा कौन जन्नत में जाएगा कौन जहन्नुम में जाएगा। तो अल्टीमेटली पूरे के पूरी मतलब कायनात लगी हुई है कि हम जल्दी से जल्दी इस धरती पे इक्यावन परसेंट हो जाएं, जल्दी से जल्दी हम भारत में इक्यावन परसेंट हो जाएं अल्टीमेटली। और इसीलिए नतीजा आप देख लीजिए, पिछले पैंसठ साल में हिंदू आठ परसेंट घटा है और मुस्लिम तिरालीस परसेंट बढ़ा है। तिरालीस परसेंट बढ़ा कैसे? रोहिंग्या बांग्लादेशी घुसपैठ। तिरालीस परसेंट बढ़ा कैसे? साम दाम दंड भेद द्वारा धर्मांतरण, धोखे से धर्मांतरण। तिरालीस परसेंट बढ़ा कैसे? जनसंख्या विस्फोट। तिरालीस परसेंट बढ़ा कैसे? वक्फ, जो वक्फ बोर्ड है वो भी जनसंख्या बढ़ाने का काम कर रहा है। वो भी क्या कर रहा है, आदिवासियों को नोटिस भेजता है और बाद में कहता है कन्वर्ट हो जाओ तुम्हारी जमीन बच जाएगी। तो वक्फ बोर्ड भी इसका बड़ा कारण है। तो इसलिए पहले के बहुत सारे कानूनों को खत्म करना पड़ेगा और नए कानून बनाना पड़ेगा, तब जाके डेमोग्राफी बचेगी।
तो नए कानून बनेंगे तो इसीलिए मुझे लगता है फिर 400 पार की जरूरत होगी। तो आप बताते तो आए हैं कि 400 पार क्यों जरूरी है, किस लिए जरूरी है, लेकिन ये मुमकिन कैसे होगा? 400 पार यानी 400, 402, 418, जो भी आंकड़ा इस वक्त एनडीए लेकर चल रही हो 400 पार के, के लिए, लेकिन ये मुमकिन कैसे होगा? दक्षिण की तरफ चले जाइए, बहुत अच्छा खासा सपोर्ट बीजेपी को अब मिलने लगा है, लेकिन पहले नहीं मिलता था। तो 400 पार कहना आसान है, करना मुश्किल है, ये मुमकिन कैसे हो?
देखिए, 400 पार बहुत आसानी से हो सकता है। एक बार अगर पिछले 10 साल का काम लोगों को पता हो जाए ना, तो लोग खुद ही दल गुलामी छोड़ देंगे और एक मत से वोटिंग करना शुरू कर देंगे।
हम्म।
एक बार अगर पिछले 10 साल का काम पता चल जाए तो लोग जाति के आधार पर वोटिंग नहीं करेंगे, भाषा के आधार पर वोटिंग नहीं करेंगे, पॉलिटिकल पार्टियों का चेहरा देख के वोट नहीं करेंगे, बल्कि काम के आधार पर करेंगे। लोगों को काम अभी तक पहुंचा नहीं है। काम सबको पता चलने का एक ही तरीका है कि अगर सब लोग जिनके मोबाइल में जितने भी नंबर है ना, एक बार उनको उठा के फ़ोन करना शुरू कर दें। मान लीजिए किसी आपके मोबाइल में 500 नंबर है, किसी के मोबाइल में 800 नंबर है, किसी के मोबाइल में 1000 नंबर है, सब लोग अपने अपने कॉन्टैक्ट में जितने फ़ोन नंबर हैं सबको एक बार फ़ोन कर दें, एक बार एसएमएस कर दें, एक बार व्हाट्सअप कर दें, तीन काम कर दें और आस पड़ोस के आसपास पता कर लें भाई वोट कर रहे हो नहीं कर रहे हो, किस आधार पे कर रहे हो, आंख बंद करके वोट कर रहे हो या दिमाग कुछ दिमाग लगा के वोट कर रहे हो, सोच विचार के वोट कर रहे हो, इतना कर लें, मुझे पूरा विश्वास है चार सौ पार हो जाएगा। अगर आप काम देखिए पूरी दुनिया में, मैं आपको पिछले दस साल के कुछ दो चार काम बताता हूं। एक साथ योग करने का विश्व रिकॉर्ड पिछले दस साल के अंदर बना। एक साथ 108 सैटेलाइट पिछले दस साल में भेजी गई। विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा जो पहले दुनिया में थी आज की डेट में भारत में है। विश्व सोलर ग्रिड भारत में बना। एक मंगलयान पिछले दस साल में भेजा, नेविगेशन सैटेलाइट पिछले दस साल में भेजा, बांग्लादेश सीमा विवाद पिछले दस साल में सुलझाया गया, जी ट्वेंटी का जो आयोजन हुआ अभी हुआ है। ऑस्ट्रेलिया की संसद में पहली बार किसी भारत के प्रधानमंत्री ने बोला है, अभी मोदी जी ने बोला है। ब्रिटिश के संसद में पहली बार किसी प्रधानमंत्री ने बोला, मोदी जी ने बोला। नेपाल की संसद में पहली बार किसी प्रधानमंत्री ने बोला तो मोदी जी ने बोला। इसराइल में कोई प्रधानमंत्री गया तो पहली बार मोदी जी गए। मंगोलिया जाने वाले पहले प्रधानमंत्री भारत मोदी जी हैं। रवांडा, जापान से गंगा आरती, जापान के प्रधानमंत्री से भारत में गंगा आरती तक करा लिया, जबकि वो लोग हिंदू सनातन धर्म को नहीं मानते, वो एक्चुअली बौद्ध मानते हैं। अबू धाबी में मंदिर बन गया। इसके अलावा सबसे ज़्यादा जो है आतंकी अड्डे नष्ट हुए, सर्जिकल स्ट्राइक हुई है और आज की डेट में तक अज्ञात जो बंदूकधारी है लोगों को जाके वो पहले कनाडा में मार रहे थे, पाकिस्तान में मार रहे थे, अभी एक को जाकर अमेरिका में मार दिया। अज्ञात बंदूकधारी इस तरीके से एक्टिव हो चुके हैं। पहली बार महिला विदेश मंत्री, पहली बार महिला रक्षा मंत्री, पहली बार जो है महिला, सबसे ज़्यादा महिलाओं को यहाँ पे मंत्रालय दिया। इसके अलावा आम जनता को पद्म अवार्ड मिल रहा है, पहले खास लोगों को पद्म अवार्ड मिलता था, अभी आप गरीब, किसान, मजदूर, मतलब जिसके बारे में सोचा ही नहीं था, इवन जिसने काम किया उसने भी कभी नहीं सोचा था उसको पद्म अवार्ड मिलेगा, उसको पद्म अवार्ड मिल रहा है। ये सिचुएशन हो गई है।
नेताजी का, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में पूरा ध्यान रखा, उनका सम्मान किया गया है। बाबा साहब का पंचतीर्थ बनाया गया, one nation one ration card शुरू हो गया, वन नेशन वन पेंशन लागू हो गई, वन नेशन वन टैक्स लागू हुआ है, सब ज़्यादा एफडीआई आ रही है, इक्यावन करोड़ जनधन खाते खोल दिए गए, दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब भारत बन गया है, दुनिया में सबसे ज़्यादा स्पीड से सड़कें भारत में बन रही हैं, सबसे ज़्यादा हाईवे भारत में बन रहे हैं, सबसे ज़्यादा एक्सप्रेस वे भारत में बन रहे हैं, सबसे सस्ता डेटा मिल रहा है। भगवान राम का भव्य मंदिर बना हो तो बना ही है, राम राम सर्किट शुरू हो गया, बुलेट ट्रेन शुरू हो गई, काशी भव्य हो गया, महाकाल भव्य होगा, ओंकारेश्वर भव्य हो गया, बद्रीनाथ भव्य हो गया, केदारनाथ भव्य हो गया, पंद्रह सौ से ज़्यादा अंग्रेजी कानून खत्म कर दिए, एक रुपए पर महीने के हिसाब से लोगों को दो लाख रुपए का जीवन बीमा मिलने लग गया। तो काम बहुत हुए हैं, आर्टिकल 35 खत्म हुआ, 370 खत्म हुआ। मेरा तो ये मानना है कि भारत में सबसे ज्यादा अगर अब की बार मुस्लिम्स को वोट करना चाहिए तो बीजेपी को करना चाहिए। मैं आपको कारण बताता हूं। आर्टिकल 370 खत्म हुआ, आपको कोई फायदा हुआ? आप सही बताओ, कोई फायदा हुआ? नहीं हुआ। आप कश्मीर गई नहीं तो क्या फायदा हुआ? मैं गया नहीं तो हमें कोई फायदा नहीं। आर्टिकल 370 का जो सबसे ज्यादा फायदा किसको हुआ? जो कश्मीर में लोग रहते हैं, और कश्मीर में 96 परसेंट कौन है? मुस्लिम। तो आर्टिकल 370 खत्म होने से आतंकवाद खत्म हुआ, विकास शुरू हुआ, टूरिस्ट जाने लग गए, तो फायदा किसको हुआ? कश्मीर के लोगों को। और 96 परसेंट कौन है? मुस्लिम। तीन तलाक खत्म हुआ, आपको हमें कोई फायदा हुआ क्या? नहीं। किसको फायदा हुआ? मुस्लिम को। हलाला बंद होगा, किसको फायदा? मुस्लिम को। चार शादी बंद होगी, किसको फायदा? मुस्लिम को। जनसंख्या नियंत्रण कानून आएगा, किसको फायदा? मुस्लिम बेटियों को, क्योंकि सब ज्यादा तबीयत उन्हीं की खराब रही, देखिए हॉस्पिटल में पूरी लंबी लंबी लाइन लगी रहती है, तो जनसंख्या नियंत्रण कानून बनेगा, किसको फायदा? मुस्लिम को। यूनिफॉर्म सिविल कोड का जिसको प्रधानमंत्री ने बोला और गृहमंत्री ने भी बोला, वो आएगा, कह रहे हैं हम भाई वन नेशन वन सिविल लॉ लाएंगे, उससे हमें आपको कोई फायदा नहीं। हिंदू जैन बौद्ध सिख को यूनिफॉर्म सिविल कोड से एक रत्ती भर फायदा नहीं। किसको फायदा होगा? मुस्लिम को, क्योंकि उनका तीन तीन तलाक तो बंद हो गया है, तलाक हसन बंद होगा, तलाक हसन बंद होगा, तलाक बाइन बंद होगा, तलाक किनाया बंद होगा, तहर्रुस बंद होगा, उनके चार शादी वाला सिस्टम बंद होगा, मुताह बंद होगा, मिस्यार बंद होगा, हलाला बंद होगा, जो दुनिया भर की कुरीतियां उनके अंदर चल रही हैं, जो मुगल काल से चल रही हैं, तो कुरीतियां बंद होगी। तो मेरा तो ये मानना है हिंदू जैन बौद्ध सिख तो काम देख के वोट करें, लेकिन मुस्लिम समुदाय को तो इस कानूनों को देख के उनको केवल 370 और यूनिफॉर्म सिविल कोड के आधार पर ही वोटिंग करना चाहिए, हंड्रेड परसेंट वोटिंग। अब जानकारी का भाव देखिए, जिसने नुकसान किया का, मुस्लिम्स का, उनको वोट करते हैं। भाई सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि देश की सभी बहन बेटियों को शाहबानो केस में गुजारा भत्ता मिलेगा, फैसला किसने पलटा? कांग्रेस ने। तो नुकसान किसने किया? कांग्रेस ने। अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला रहा होता तो मुस्लिम बहन बेटियों को बहुत राहत मिलती। तो जहां कांग्रेस ने कानून बना के उनका नुकसान कर दिया, वो कांग्रेस को वोट देने के लिए सोच रहे हैं, उनके खिलाफ फतवा हो, उनके पक्ष में फतवा हो रहा है। अल्टीमेटली उन्नीस सौ सैंतीस का जो शरीयत एक्ट है, उस शरीयत एक्ट से किसका नुकसान है? हिंदू जैन बौद्ध सिख का थोड़ी हमारे ऊपर थोड़ी लागू होता है, हमारे ऊपर तो हिंदू कोड लागू होता है। और हिंदू कोड बिल कब बना? उन्नीस सौ पचपन में संविधान लागू होने के बाद। इसलिए उसमें माता पिता को एक समान अधिकार, भाई बहन को एक समान अधिकार, पति पत्नी को एक समान अधिकार। तो हमें तो बहुत फायदा फायदा है, हमें तो हिंदू कोड बिल से बहुत बढ़िया फायदा।
अब उन्नीस सौ सैंतीस के जो शरीयत एक्ट है वो मुस्लिम्स पे लागू होता है, वो महाघटिया कानून है, उसमें महिलाओं को कोई अधिकार ही नहीं दिया, माता को कोई अधिकार नहीं, पत्नी को कोई अधिकार नहीं, बहन को कोई अधिकार नहीं। तो वो उन्नीस सौ सैंतीस का शरीयत एक्ट बदलेगा और यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा, पूरा का पूरा फायदा मुस्लिम्स को होगा। लेकिन जो कह रहा है मैं यूनिफॉर्म सिविल कोड लाऊँगा, उसको वोट देने के लिए वोट नहीं दे रहे हैं। जिसने नुकसान किया, जो कह रहा है हम शरीयत एक्ट कंटिन्यू रखेंगे, मतलब कांग्रेस कह रही है हम तुम्हारी बीमारी को बरकरार रखेंगे, उसको वोट देने के लिए सोच रहे हैं। और दूसरी तरफ मोदी जी कह रहे हैं हम तुम्हें दवाई दे देंगे, तुम्हारी बीमारी ठीक कर देंगे, उसको वोट नहीं दे रहे हैं। मेरा ये मानना है, दिमाग लगाएँ ध्यान से, तो भारत के मुसलमानों को हंड्रेड परसेंट इस बार वोटिंग बीजेपी को करना चाहिए।
ठीक है, Ashwini जी मेरी सहयोगी हैं कविता राणा, उन्होंने आपके लिए दो तीन सवाल भेजे हैं। एक तो उन्होंने कहा है नरेंद्र मोदी का एक बयान है जिसमें उन्होंने कहा है कि फिर से बाबरी ताला लग जाएगा अगर हम नहीं आए, कुछ इस तरीके का उनका बयान है। पहले वो बयान भी सुनवा देते हैं, क्या है नरेंद्र मोदी का वो बयान।
मोदी को 400 सीटें चाहिए ताकि कांग्रेस अयोध्या में राम मंदिर पर बाबरी ताला ना लगा दे।
Ashwini जी, अब इस पे आप क्या राय रखते हैं? ये सवाल कविता ने भेजा है जो हमारे यहाँ धर्म ज्ञान देखती हैं।
देखिए, कांग्रेस के ऊपर विश्वास करना मुश्किल है। कांग्रेस अब की बार तो कह रही तो निश्चित रूप से कर देगी, और उनके कई नेता कह चुके हैं, कांग्रेस के कई सारे पूर्व नेता कह रहे हैं, भाई कांग्रेस के एक जो विचारक हैं उनका बयान आया, पहले तो हम विरासत टैक्स लगा देंगे। दूसरे एक विचारक का फिर से उन्होंने बोला कि भारत में उत्तर वाले ये होते हैं, दक्षिण वाले ये होते हैं, पूरा उनको चमड़े के आधार पर और कलर के आधार पर बांट दिया। फिर एक और नेता ने बोला कि राहुल गांधी ये कह रहे हैं कि जब हमारी सरकार आएगी तो हम फैसला, भाई सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलटने का अधिकार सरकार के पास होता है और कई बार पलटा जा चुका है। अल्टीमेटली जो शाहबानो वाले केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलटा था कांग्रेस ने, स्वाभाविक सी बात है अगर उनके पास मेजोरिटी आ जाएगी तो बदल भी देंगे। कांग्रेस ने इतने पाप किए हैं, अरे प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट किस बनाया क्यों? हिंदुओं को बर्बाद करने के लिए। वक्फ एक्ट क्यों बनाया नेहरू जी ने? हिंदुओं को बर्बाद करने के लिए। माइनॉरिटी कमीशन एक्ट क्यों बनाया? हिंदुओं को बर्बाद करने के लिए, आपस में डिवाइड और रूल करने के लिए। ठीक है, एफसीआरए क्यों बनाया? भारत में जो देश विरोधी एनजीओज हैं उनको फंडिंग कराने के लिए, माओवादियों को, नक्सलियों को, अलगाववादियों को, चरमपंथियों को फंडिंग कराने के लिए। अलीगढ़ मुस्लिम बीएचयू और अलीगढ़ एक साथ बना था। बीएचयू कभी मेजॉरिटी यूनिवर्सिटी नहीं हुआ, नाम भले उसमें हिंदू यूनिवर्सिटी है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, लेकिन वो हिंदुओं की यूनिवर्सिटी नहीं है, सबकी यूनिवर्सिटी है। ऐसे ही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में नाम भले मुस्लिम था लेकिन वो सबकी थी। उसको अल्पसंख्यक दर्जा किसने दिया? इंदिरा गांधी ने उन्नीस सौ चौरासी में दिया। उन्नीस सौ पचासी में सिटीजनशिप एक्ट की धारा में सिख से जोड़ा राजीव गांधी ने, और उस एक झटके में उन्होंने असम में साठ लाख बांग्लादेशियों को असम का नागरिक बना दिया। डेमोग्राफी बदलने के लिए पूरा काम किया है। तो कांग्रेस ने जब जब कांग्रेस को सत्ता मिली है तब तब हिंदुओं को जो पैंतीस कानून चल रहे हैं मठ मंदिरों को कंट्रोल करने वाले, उसमें सबसे ज्यादा जो कानून बने हैं वो कांग्रेस के शासन में बने हैं।
हम्म।
चर्च के लिए एक भी कोई कानून नहीं है कंट्रोल करने के लिए, मजार कंट्रोल करने के लिए, दरगाह कंट्रोल करने के लिए, मस्जिद कंट्रोल करने के लिए एक भी कानून नहीं है। लेकिन मठ मंदिर को कंट्रोल करने के लिए पैंतीस कानून है। मजार, दरगाह, मस्जिद, चर्च के लिए किसी एक भी राज्य में कानून नहीं है। मठ मंदिर कंट्रोल करने के लिए अट्ठारह राज्यों में कानून, और इस सारे के सारे कानून, अधिकांश कानून कांग्रेस के ही शासन में बने। या तो नेहरू जी प्रधानमंत्री थे, या इंदिरा जी प्रधानमंत्री थी, या राजीव जी प्रधानमंत्री थे, या मनमोहन सिंह जी, मतलब कुल मिलाकर उन्हीं के शासन में हुआ। हमारे मठ मंदिरों का एक लाख करोड़ रुपए हर साल चढ़ावा आता है, जो हम कुछ चढ़ा के आते हैं, आप चाहे वैष्णो देवी चढ़ाइए, कहाँ पे जितने हमारे प्रसिद्ध सिद्धि विनायक चढ़ा के आइए, केदार, जहां भी चढ़ा के आएंगे, वो सारा का सारा पैसा सरकार के पास जाता है। और उसी पैसे से मौलवी को वेतन सरकार दे देती है। उसी पैसे से विभाजन के समय तय हुआ था, संविधान निर्माताओं ने कहा विभाजन हो चुका है, रिलीजन के आधार पर कोई स्कीम नहीं होगी। रिलीजन के आधार पर रिजर्वेशन किसने शुरू किया? कांग्रेस ने। पहले भारत में अल्पसंख्यक आयोग था ही नहीं, शुरू किसने किया?
हम्म।
कांग्रेस ने। पहले भारत में अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय था ही नहीं, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री मिनिस्ट्री होती थी, सामाजिक न्याय मंत्रालय उसका नाम होता था। 2006 में पहली बार माइनॉरिटी मिनिस्ट्री शुरू किया किसने? सोनिया गांधी ने यूपीए वन में शुरू करवाया 2006 में। तो भारत को विभाजन विभाजित करने के लिए, भारत की जो संस्कृति उसको नष्ट करने के लिए कांग्रेस ने एक नहीं कई कानून बनाए। इसलिए अगर वो उनके नेता ये कह रहे हैं कि अगर सत्ता मिलने के बाद दोबारा इसमें बाबरी ताला लगा सकते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस का अगर आप इतिहास उठा के देखिए नेहरू से लेके अब तक, तो आप नेहरू से लेके मनमोहन सिंह तक 50 तो उन्होंने घटिया कानून बनाए हैं भारत की संस्कृति को बर्बाद करने के लिए। कांग्रेस ने कभी भी अपने शासन में, टोटल 55 साल कांग्रेस का राज रहा, 55 साल में दो साल शास्त्री जी का निकाल दीजिए तो तिरपन साल तो गांधी परिवार का राज रहा, नेहरू परिवार का राज रहा। उस तिरपन साल में कभी भी नेहरू जी के मतलब खानदान, चाहे इंदिरा और राज सब में मिला दिए, कभी उन्होंने गुलामी का नाम बदलने का प्रयास नहीं किया, गुलामी का निशान बदलने का प्रयास नहीं किया, गुलामी की कुरीतियों को खत्म करने का नहीं प्रयास किया, गुलामी की कुप्रथाओं खत्म करने का प्रयास नहीं किया, गुलामी की पुलिस व्यवस्था, गुलामी की न्यायिक व्यवस्था, गुलामी की जितनी चीजें उनको बदलने का प्रयास नहीं। हाँ, भारत की संस्कृति को बर्बाद करने का उन्होंने खूब प्रयास किया और कानून बना बना के किया। मैंने आपको एग्जाम्पल बताया, का बाकायदा कानून बना बना के किया है।
बिल्कुल।
इसलिए कोई बड़ी बात नहीं है कि कांग्रेस को अगर सत्ता मिल जाए, वैसे तो मिलेगी नहीं, मुझे नहीं लगता कि मिलने वाली है, लेकिन अगर मिल जाए तो ये भी हो सकता है वो दोबारा राम मंदिर को हॉस्पिटल डिक्लेयर कर दें, राम मंदिर को कुछ कुछ भी डिक्लेयर कर दें, राम मंदिर को बाबरी मस्जिद घोषित कर दें। अल्टीमेटली पार्लियामेंट के पास पावर होती कानून बनाने के लिए।
ठीक है, 2024 में जो सर्वे आ रहे हैं वो नरेंद्र मोदी के पक्ष में जा रहे हैं और उसके आधार पर अगर मैं अपनी सहयोगी का सवाल लूं तो उनका कहना है कि दो हज़ार उनतीस तक यानी अगले पांच साल में क्या फैसले लिए जा सकते हैं?
देखिए, मेरा ये मानना है कि जो सबसे बड़ा धोखा हुआ इस भारत के संविधान के साथ, जो संविधान का मूल ढांचा बदला गया है वो उन्नीस सौ छिहत्तर में बदला गया।
संविधान ये आपको दिख रहा है ना इतना मोटा, इसकी प्रस्तावना लिखी हुई, इसको प्रियम्बल कहते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
संविधान निर्माताओं ने यह कहा था कि संविधान में बदलाव करने का अधिकार तो पार्लियामेंट को रहेगी, सरकार को रहेगी, लेकिन संविधान की जो प्रस्तावना है इसको कोई छेड़छाड़ नहीं करेगा।
हम्म।
संविधान निर्माताओं का यह कहना था कि अगर एक बार संविधान की प्रस्तावना में छेड़छाड़ शुरू हो जाएगी तो फिर इसकी कोई लिमिट नहीं होगी। पता चला लोग बढ़ाते जा रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं, कुछ भी जोड़ते जा रहे हैं, कुछ भी जोड़ते जा रहे हैं और कुछ भी घटाते भी जा रहे हैं। 1950 में संविधान सभा खत्म हो गई, ठीक है, जिसने संविधान बनाया।
हम्म।
लोकसभा का टेन्योर पांच साल का होता है। मार्च 76 में लोकसभा का पांच साल का टेन्योर खत्म हुआ। 75 से इमरजेंसी चल रही थी। इमरजेंसी में सारे विपक्ष के नेता जेल में, केवल सत्ता पक्ष के ही सांसद बचे हुए थे, विपक्ष के सारे सांसद जेल में थे लोकसभा राज्यसभा के। और लोकसभा का टेन्योर भी 76 में खत्म हो गया। इसके बावजूद दिसंबर में, यानी लोक न लोकसभा है न संविधान सभा है, और लोकसभा का टेन्योर खत्म होने के नौ महीने के बाद दिसंबर 76 में संविधान में दो शब्द जोड़े, सोशलिस्ट और सेकुलर। और इन दो शब्दों को संविधान सभा ने पूरी चर्चा किया था और तीन बार रिजेक्ट किया था। ये दो शब्द होने चाहिए हमारे प्रस्तावना में, प्रियम्बल में। ये प्रस्ताव आया था, केटी शाह साहब ने पेश किया था, तीन बार उन्होंने पेश किया, तीनों बार इसको रिजेक्ट किया। बाबा साहब अंबेडकर बाकी सब लोगों ने एक मत से कहा नहीं, ये हमारे पास नहीं आएगा, हमारा कल्चर नहीं है, ये हमारा सिस्टम नहीं है, भारत का संविधान भारत की संस्कृति के अनुरूप चलना चाहिए, विदेशी संस्कृति के नहीं।
हम्म।
लेकिन वो जोड़ा गया। तो जो लोग आज कहते हैं ना डेमोक्रेसी खतरे में है, लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, संविधान को बचाएंगे, अरे संविधान को कहां से बचाओगे?
हम्म। संविधान को बचाएंगे हम। हम्म।
तुमने संविधान का ढांचा ही बदल दिया 76 में प्रियम्बल को जोड़ के। इसलिए मैंने सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल फाइल किया और हमने कहा भी है अगर प्रियम्बल में दो शब्द जोड़े जा सकते हैं तो यानी प्रियम्बल में घटाया भी जा सकता है।
बिल्कुल।
कल को किसी की मान लीजिए चार फुल मेजोरिटी आ गई, दो तिहाई, अब वो प्रियम्बल से अगर डेमोक्रेसी निकाल दे तो कौन आके बचाएगा? अगर वो संविधान जो प्रियम्बल में जस्टिस लिखा हुआ है, जस्टिस हमारा सबका अधिकार है, अगर उसको निकाल दे तो क्या करेंगे? अगर प्रियम्बल में इक्वल अपॉर्चुनिटी लिखी है, इक्वलिटी लिखी हुई है, अगर कोई उसको निकाल दे तो कौन रोकेगा? भाई अगर जोड़ने का अधिकार मिल गया तो घटाने का भी अधिकार मिल गया ना।
हम्म।
कल को फिर प्रियम्बल से छेड़छाड़ शुरू हो जाएगी। इसलिए हमने सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल फाइल किया है, अभी जुलाई में फिर से सुनवाई है। हमने यही कहा है कि प्रियम्बल में अगर आप छेड़छाड़ करेंगे तो इसका फिर अंत नहीं आएगा, फिर पता नहीं कहां तक जाएगा। कल को कोई प्रियम्बल में हिंदू राष्ट्र जोड़ दे, कल को कोई प्रियम्बल से डेमोक्रेसी निकाल दे, कल को कोई प्रियम्बल में शरिया जोड़ दे, कल को कोई प्रियम्बल से जस्टिस निकाल दे, कल को कोई प्रियम्बल में कुछ भी जोड़ देगा ना फिर तो।
हम्म, हम्म।
इसलिए प्रियम्बल जोड़ने घटाने का अधिकार नहीं होना चाहिए, प्रियम्बल एज इट इज होना चाहिए जैसे हमारे संविधान निर्माताओं ने दिया था। प्रियम्बल संविधान का मूल ढांचा है। इसलिए अगर मेरा ये मानिए कि सबसे पहला काम क्या होना चाहिए 400 पार के बाद, तो सबसे पहले जो प्रियम्बल को खराब किया गया है उसको दोबारा ओरिजिनल प्रियम्बल को वापस लाना चाहिए।
अगर 400 पार हो रहा है, 400 पार है, मुझे पूरा विश्वास है होगा, तो सबसे पहले भारत के संविधान में जो चित्र थे ना, वो जो चित्र निकाल दिए गए, भगवान राम का चित्र था, भगवान कृष्ण का चित्र था, भगवान महावीर का चित्र था, गौतम बुद्ध का चित्र था, छत्रपति शिवाजी महाराज का चित्र था, हनुमान जी का चित्र था, इसमें रानी लक्ष्मीबाई का चित्र था, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का चित्र था, इसमें गुरुकुल बने हुए थे, इसमें नालंदा विश्वविद्यालय बना था, इसमें हड़प्पा मोहनजोदड़ो की सभ्यता बनी हुई थी, जेबू बैल बना हुआ था, सब नंदी बैल था, इसमें सब कुछ था। वो जो चित्रों को निकाल दिया गया वो ठीक होना चाहिए। वो चित्रों को आने से फायदा ये होगा कि हमारी संस्कृति, हमारी परंपरा का ज्ञान हमारे, हमारे आम जनता को भी रहेगा, जो लोग संविधान पढ़ेंगे। मेरा ये मानना है कि 400 पार हो जाए तो सबसे पहले झूठ को गंभीर अपराध घोषित कर देना चाहिए, क्योंकि कोई भी निकल जा रहा है, झूठ बोल दे रहे हैं, झूठी हल गवाही दे दे रहे हैं, झूठा हलफनामा पेश कर रहे हैं, झूठी शिकायत कर देते हैं, झूठा मुकदमा दर्ज करा देते हैं, कुछ भी करते हैं, झूठी जांच हो जाती है, झूठे फैसले आ जाते हैं।
हाँ, झूठ बोल के कोई भी निकल जाता है।
झूठ को गंभीर अपराध घोषित होना चाहिए और झूठ को गंभीर अपराध घोषित करने के लिए आर्टिकल 19 को बदलना पड़ेगा। देशद्रोही जितने संगठन हैं इन पे कंप्लीट बैन लगाना चाहिए। वो बैन तभी लगेगा जब आर्टिकल 19 बदलेगा, क्योंकि नहीं तो आपका पीएफआई आप क्या करोगे, सरकार मुश्किल से 5 साल का बैन कर पाएगी, परमानेंट पीएफआई को बैन नहीं कर सकती।
हम्म।
जितने भी ऐसे पीएफआई जैसे बहुत सारे संगठन हैं। अब पीएफआई जैसा संगठन जो कह रहा है कि 1947 में गजवा हिंद होना चाहिए, उस पर कंप्लीट बैन होना चाहिए, लेकिन कंप्लीट बैन नहीं हो पा रहा है, क्योंकि आर्टिकल 19 में फ्रीडम टू फॉर्म एसोसिएशन एक राइट है और उसमें कोई लिमिट नहीं, अनलिमिटेड है।
हम्म।
जैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच इसमें राइट है आर्टिकल 19 में, लेकिन उसमें कोई लिमिट नहीं लगाई है, तो लोग झूठ बोल रहे हैं। झूठ बोलने का अधिकार नहीं मिलना चाहिए, सही ईमान, सही बोलने का अधिकार मिलना चाहिए। ऐसे ही भारत में हमारे जो कानूनों का मकर जाल चल रहा है वो मर्ज हो जाए, one nation one police code हो, one nation one penal code हो, उसके लिए भी संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। अगर हम चाहते हैं कि लोगों को फटाफट न्याय मिले, जस्टिस विद इन ईयर हो, तो हमें one nation one police code बनाना पड़ेगा, one nation one penal code बनाना पड़ेगा, one nation one evidence code बनाना पड़ेगा और one nation one judicial code बनाना पड़ेगा। इसके लिए भी आपको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। हम चाहते हैं कि धर्मांतरण तत्काल रुके तो आर्टिकल 25 को बदलना पड़ेगा। आर्टिकल 25 फंडामेंटल राइट है, उसके लिए भी आपको 400 पार चाहिए। हम चाहते हैं कि माइनॉरिटी मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए, सबका साथ सबका विकास चले, सबको एक समान अधिकार हो, और ये जो तुष्टिकरण का राजनीति खत्म हो जाए, तो आर्टिकल 29 30 को बदलना पड़ेगा। उसके लिए भी चूंकि आपको 400 पार चाहिए।
400 पार चाहिएगा।
और जैसे फैसले आ रहे हैं जिस तरीके कोर्ट के जरिए, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में समझ में नहीं आता है कि ये सुप्रीम कोर्ट है या संसद है।
हम्म।
कई दिन तो ऐसे लगता है कि 10-10 सांसद, 15-15 सांसद सुप्रीम कोर्ट में घूमते नजर आते हैं। उधर पार्लियामेंट चल रही होती है और सांसद विधायक सुप्रीम कोर्ट में घूम रहे होते हैं। क्यों भाई, आपको वेतन भत्ता गाड़ी मिला है पार्लियामेंट में जाने के लिए या सुप्रीम कोर्ट मुकदमा लड़ने के लिए? वो बंद होना चाहिए, उसके लिए भी आपको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। तो कई ऐसी चीजें हैं जिसको ठीक करने के लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा।
एक आखिरी सवाल, गजवाए हिंद का आपने जिक्र किया, पीएफआई का आपने जिक्र किया, लेकिन ये वाली जो मांग है, गजवाए हिंद का जो जिक्र है, ये तो दारुल उलूम से भी हुआ है। फिर ऐसे मदरसों पर या इतना बड़ा ये जो मुस्लिम संगठन है जो सारे मदरसों को चलाता है, इन पर भी कोई एक्शन होना चाहिए। खुले तौर पर आप कुछ भी थोड़ी बोल देंगे।
आ, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। ये जो गजवा हिंद तब तक बंद नहीं होगा जब तक मदरसे बंद नहीं होंगे।
एक बार इसका मतलब समझा दीजिए पहले।
भाई गजवा हिंद का मतलब ये हुआ कि भारत में जो भी लोग हैं यहाँ पे सब इस्लाम कबूल कर लें, और उन्होंने गजवा हिंद किया।
हम्म।
पहले गजवा हिंद का नारा दिया और जो गंधार था वो हिंदुस्तान भारत का हिस्सा था और वहां गजवा हिंद हो गया, वो अफगानिस्तान बन गया।
हम्म।
जो कैकेय था वो भारत का हिस्सा था, लेकिन गजवा हिंद का नारा दिया और पाकिस्तान बन गया।
ठीक। पाकिस्तान में।
पूर्वी बंगाल गजवा हिंद का नारा दिया, बांग्लादेश हो गया। और गजवा हिंद का नारा तो बीच बीच में चलता रहता है। कश्मीर में गजवा हिंद का नारा दिया था उन्नीस सौ नब्बे में, जितना बड़ा नरसंहार हुआ। अभी भी जहां जहां मौका मिल रहा है गजवा हिंद चलता रहता है। और पीएफआई केरल में देख लीजिए किस तरीके डेमोग्राफी बदल चुकी है। तो गजवा हिंद का मतलब भारत में पूरी तरीके से इस्लामिक हुकूमत कायम करना और भारत के सभी लोगों को इस, इस्लाम में कन्वर्ट करना, यह है गजवा हिंद।
ठीक।
उसका समाधान करने के लिए भारत में आपको दसवीं तक सबके लिए समान शिक्षा लागू करनी पड़ेगी। कोई मदरसा नहीं चलेगा, कोई मिशनरी स्कूल नहीं चलेगा, राइट टू इक्वल एजुकेशन होगा। वो तभी हो सकता है जब आर्टिकल 21 है जिसमें राइट टू एजुकेशन है, इसमें इक्वल शब्द जोड़ के इसको राइट टू इक्वल एजुकेशन बना दें। तो गजवा हिंद रोकने के लिए यूनिफॉर्म एजुकेशन चाहिए, गजवा हिंद रोकने के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड चाहिए, गजवा हिंद रोकने के लिए आपको घुसपैठ के खिलाफ कठोर कानून चाहिए, गजवा हिंद को रोकने के लिए धर्मांतरण के खिलाफ कठोर कानून चाहिए, गजवा हिंद रोकने के लिए फॉरेन फंडिंग बंद करना पड़ेगा।
हम्म।
अल्टीमेटली जो फंडिंग आ रही है कुछ भी फ्री में नहीं हो रहा, सब पैसे का खेल है। कहीं से खाड़ी देशों से हवाला के जरिए आ रही है, वेस्ट कंट्रीज से जो है एफसीआरए के जरिए आ रही है, उस फंडिंग को रोकना पड़ेगा। तो गजवा हिंद रोकने के लिए आपको एक नहीं कम से कम पांच कठोर कानून बनाना पड़ेगा। अल्टीमेटली घुसपैठिए कैसे आ रहे हैं, बॉर्डर पे वहां पे आते हैं, कुछ पैसा देते आ जाते हैं, वहां पे एजेंट बैठे हुए उनको अंदर करा देते हैं, आते हैं अंदर, दो हज़ार रुपये में राशन कार्ड बनवाते हैं, दो हज़ार रुपये में आधार बनवाते हैं, दो हज़ार रुपये में बर्थ सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं, तीन चार हज़ार रुपये में ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लेते हैं, तीन चार हज़ार रुपये में डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं। तो गजवा हिंद रोकने के लिए करप्शन के खिलाफ बहुत कठोर कानून बनाना पड़ेगा। ये जो घुसपैठियों की मदद करते हैं सब पैसे ले लेके करते हैं, जो धर्मांतरण कराने वाले जिहादी हैं उन, उनकी जो मदद करते हैं सब पैसे के लिए करते हैं। कोई पैसा लेकर उनको गाड़ी दे देता है, कोई पैसा लेकर उनको जगह देता है, कोई पैसा लेकर उनका लिटरेचर छाप देता है। अल्टीमेटली मदरसों में क्या पढ़ाया जाता है, कभी आपने मदरसों की किताब कहीं कित-, बाजार में बिकते हुए देखी क्या? गुरुकुल में क्या पढ़ाया जाता है, आप कहीं चले जाइए आपको मिल जाएगी, रामायण भगवत गीता हर जगह मिल जाएगी, जो जो गुरुकुल।
हाँ।
लेकिन मदरसों में क्या पढ़ाया जाता है सरकार को भी नहीं पता, मदरसों में कौन पढ़ा रहा है सरकार को नहीं पता, मदरसों में कोई और कहाँ से फंडिंग हो रही है सरकार को भी नहीं पता। क्यों? क्योंकि आर्टिकल थर्टी में उनको अधिकार मिला हुआ है। तो आर्टिकल थर्टी को बदलना पड़ेगा अगर आपको। अ, चीन ने क्या किया, चीन ने दो ही काम किया, समान शिक्षा लागू कर दिया और कठोर कानून बनाया। शिक्षा ऐसी हो गई, मदरसा वदरसा सब बंद कर दिया, जो बच्चे पढ़ेंगे सब पढ़ेंगे, एक साथ पढ़ेंगे। और कानून ऐसा, पत्थरबाजी किए तो गए तुम्हारे ह-, ह-, नागरिकता खत्म। तो नागरिकता खत्म करने के लिए कानून बनाना पड़ेगा, प्रॉपर्टी जब्त करने के लिए कानून बनाना पड़ेगा, और वो भी एक साल के अंदर। ऐसा नहीं कि मुकदमा चालीस साल चल रहा है, पचास साल चल रहा है, रात को सुप्रीम कोर्ट खुल रही है, दिन में सुप्रीम कोर्ट खुल रही है, वो वाला नहीं। जस्टिस विद इन ईयर। कानून कठोर होगा, नागरिकता भी खत्म होगी, प्रॉपर्टी भी जब्त होगी, वो भी एक साल के अंदर, तब जाके गजवा हिंद रुकेगा।
तो केजरीवाल से लेकर अमित शाह के बयान तक, गजवाए हिंद तक हमने चर्चा की। अश्विनी उपाध्याय मेरे साथ मौजूद थे। काफी लंबा ये इंटरव्यू चल गया, आ, लेकिन अच्छी बात है क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जो मन में सवाल आते हैं, उनके जवाब कहाँ से मिले, कहाँ से हम उनके जवाब लें और आ, सत्य और तथ्य के साथ कैसे लें, तो वो बात अश्विनी उपाध्याय करते हैं क्योंकि किताब हमेशा अपने साथ रखते हैं। ये उनका ये उनका पूरा पर्चा है जो वो अभी मैं ऑफ कैमरा सर से यही पूछ रही थी कि आप कितना होमवर्क करते हैं, तो कहते हैं पढ़ना बोलना पढ़ना बोलना, बस यही मेरा काम है। खैर बताइए ये इंटरव्यू आपको कैसा लगा, जिन जिन टॉपिक्स पर हमने चर्चा की ये आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और बाकी इस इंटरव्यू को देखने के लिए शुक्रिया सर, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।